Hello dear students, welcome back to Organized Knowledge Channel और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे वक्षीट नमबर 48, 4 क्लास 10th, विशे हिंदी है और ये वक्षीट आपके लिए 15th of December 2021 के लिए शेडिूल की गई है आज की जो वक्षीट है बच्चो उसमें हम पार्ट शुरू करेंगे लखनवी अंदाज वक्षीट चू करने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे बेल आइकन को भी प्रस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए आज की वक्षीट में क्या दिया गया है प्यारे वच्चो आज हम एक ऐसे पाठ का शुभारम करेंगे जिसमें कटाक्ष का पुट मिलता है कटाक्ष क्या होता है कटाक्ष होता है वेंगे तो जिसमें कटाक्ष का पुट मिलता है ऐसा पाठ हम आज पढ़ेंगे जिसका नाम है लखनवी अंदाज लखनवी यानि जो नवाब हैं उनके उपर जो है ये कटाक्ष किया गया है यश्पाल जी के द्वारा कटाक्ष यानि वेंगे, वेंगे साहित्य की एक विधा है जिसमें उपहास, मजाक और इसी क्रम में आलोचना का प्रभाव रहता है यानि जब हम वेंगे करते हैं तो उसमें मजाक, उपहास और साथ में ही आलोचना का समावेश रहता है वेंगे को मुहावरे में वेंगे बान कहा जाता है वेंगे सुनने में मधूर लगता है पर चिंतन करने पर हर्दे में चुभन का एसास कराता है कि वेंगे जो है वो एक बार को तो सुनने में ठीक लगता है मजाग के समय पर जब बोला जाता है लेकिन अगर उसको गहराई से सोचा जाए तो वो बड़ा पीडादाई होता है कश्टदाई होता है चुबन का एसास कराने वाला होता है अब तो आप समझ ही गए होंगे कि हम किस पाठ की बात कर रहे हैं जी हाँ लखनवी अंदाज इसके लेखक हैं यश्पाल जी यश्पाल जी हिंदी साहित्य के प्रमुख वेंगकार रहे है और यश्पाल हिंदी साहित्य के शिर्ष कथाकारों में से एक है वे माक्सवाद से प्रभावित रहे हैं और उनके उपन्यास जूठा सच को एक कालजी रिचना के रूप में माना जाना जाता है इस पाठ में यसपाल जी ने उस पतंशील सामन्ती वर्ग की वर्ग पर कटाक्ष किया है जो वास्तविक्ता से बेखबर एक बनावटी जीवन शैली का आदी है तो ये जो पाठ है इसमें सामन्त जो वर्ग है यानि जो दूसरों के उपर अपना अधिकार जमाना अपना अधिकार समझता है उस वर्ग पर कटाक्ष किया है जो वास्तविक्ता से दूर होते हैं ठीक है और एक बनावटी जीवन जो है वो जीते हैं शायद कहना अतिश्योक्ति ने होगा कि वर्तवान समय में भी ऐसी परजीवी संस्कृति को देखा जा सकता है अतिश्योक्ति यानि ये बिल्कुल जो है गलत ना होगा कि आज भी ऐसे समय में आज भी ऐसे लोगों को देखा जा सकता है जो परजीवी संस्कृति से हैं परजी आप कहा सकते हो कि superior समझते हैं उसको परजीवी संस्कृती जो है related लोग जो है उनको बोला गया है परजीवी क्या होते हैं जो दूसरे के उपर एक तरह से आप कहा सकते हो कि आश्रित रहते हैं ठीक है ना दूसरे के उपर अपना जो अधिकार है वो समझते हैं ऐसी संस्कृत जो है उसको मसफिल कहा गया है मसफिल जो है उसकी एक passenger train है जो की चलने के लिए बिलकुल तयार है ठीक है उतावली में फुकार रही है फुकार का मतलब क्या है कि जो बहुत ही आप कह सकते हूँ कि उतेजित है या एकदम तयार है चलने के लिए आराम से second class में जाने के लिए अधिक लगते हैं तो यहाँ पर लेकर क्या कहते हैं कि second class का अगर हम टिकट लेते हैं तो उसके दाम जो है उसकी टिकट की कोस्ट वो ज्यादा है दूर तो जाना नहीं था भीर से बचकर एकांत में नई कहानी के समद्द में सोच सकने और खिर्की से प्राकरतिक द्रशे द वारे में सोच सकते थे और खिर्की से बाहर के द्रशे भी देख सकते थे इसलिए उन्होंने क्या किया second class का टिकट ही उन्होंने ले लिया next देखे गाड़ी छूट रही थी यानि गाड़ी जो है वो चलने को तयार थी second class के एक छोटे डिब्बे को खाली समझ कर जरा गई तो एक second class का डिब्बा था उन्होंने सोचा छोटा डिब्बा था कि ये खाली होगा तो खाली समझ कर और जल्दी से उसमें जो है वो दोड़ कर चड़ गए अनुमान के प्रतिकूल डिब्बा निर्जन नहीं था अनुमान के प्रतिकूल प्रतिकूल का मतलब क्या होत या नहीं था एक बर्थ पर लखनवी की नवाबी नसल के एक सफेद पोस सजन बहुत सुविधा से पालती मारे बैटे थी ठीके तो एक बर्थ जो होती है बर्थ का मतलब क्या है एक सीट जो होती है उस पर लखनव की नवाबी नसल यानि लखनव के एक सजन पुरुष थे नवावी नसले नवाव थे वो और एक सफेद पोस सजन ठीक है सफेद पोस सफेद पोस का मतलब यहाँ पर क्या है कि एक आप कह सकते हो कि सजन भदर पुरुष जो है वो बहुत सुविदा से जो है पालती मारे वहाँ पर बैठे हुए थे सामने दो ताजे चिकने खीरे तॉलियों पर रखे थे ताजे चिकने खीरे या नहीं बिलकुल एकदम बढ़िया दो के और एकदम फ्रेश जो है वो खीरे तॉलिया बिछा के और उसके ट्वर रखे गए थे डिबे में हमारे सैसा कूछ जाने से सजजन की आँखों में एकांत्थ चिंतनमे के विधन में विग्न का ऐसंतोश दिखाई दिया चैके और वो आकेला रहना पसंद कर रहे थे लेकिन उनके इस अकेले पन में जो लेखक है उन्होंने विग्न डाल दिया उनकी आखों से ऐसा प्रतीत हो रहा था सोचा हो सकता है यह भी कहानी के लिए सूज की चिंता में हो तो लेखक ने सोचा कि हो सकता है जैसे मैं सोच के आया हूँ कि मैं कहानी के बारे में जो है सोचूँगा अकेले में बैठके हो सकता है ये भी इसलिए चड़ा हुआ हो कि मैं भी अकेले में बैठके कहानी के बारे में सोचूंगा या खीरे जैसी एपदार्थ वस्तु का शौक करते देखे जाने के संकोच में हो तो खीरे जैसी वस्तु यानि खीरे को यहाँ पर एक जो होता है निम्न वर्ग common man आप कहा सकते हो नवाब तो जो है बहुत जादा superior हो गए जैसा यहाँ पर दिखाया गया है और खीरा जो है वो आम आदमी जो होते हैं ठीके उनके लिए उसका प्रतिक यहाँ पर बताया गया है कि जो खीरे जैसी एपदार्थ वस्तु है उसको नवाब को खाते देख उनको बड़ा ही मतलब यह लगा हो कि बहुत जादा संकोच उनको हो रहा हो ऐसा जो है दिखाया गया है कि एक नवाब होकर वो खीरा खा रहे हैं इस तरह कि यहाँ पर प्रवर्ति जो है यहाँ पर आप कह सकते हो कि इस लाइन के माध्यम से दिखाई गई है एक कटाक्ष यहाँ पर किया गया है नवाबी नसल के उपर ठीक है उसके बाद देखे अब आपको यहाँ पर कुछ प अंदाज के लेखक यसपाल पर प्रभाव है किसका यथार्थवाद, माक्सवाद, छायावाद या प्रियोगवाद सई आंसर रहेगा माक्सवाद ख जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा जूटा सच उपन्यास के रचनाकार कौन है तो हमने अभी पड़ा जूटा सच के रचनाकार है यशपाल थार्ड है वेंगे में समलित होते हैं हसी मजाग परिहास सभी तो सभी जो है इसमें समलित होते हैं वेंगे में नमबर फोर लेखक ने सेकिंड क्लास का टिकट क्यों खरीदा उन्होंने टिकट इसलिए खरीदा ताकि एकांत में चिंतन कर नई कहानी की सूज के लिए उन्होंने एक जो है सेकिंड क्लास का टिकट जो है वो खरीदा था घह जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट है सफेद पोश का क्या आर्थ है भदर पुरुश सफेद कपड़े गोरा वेक्ति साप सुथरा तो सफेद पोश का आर्थ है भदर पुरुश यहाँ पर सफेद पोश किसके लिए यूज के आ गया है भदर पुरुश के लिए नेक्स देखे, नेक्स अब आपको यहाँ पर तीन जो है प्रशने दिये गए है ठिक है उसके अलावा यहाँ पर आपको एक गतिविधी दी गई है और उसके अलावा यहाँ पर आपको जो है कुछे और वेंग्यात्मक रचनाव और उनके लेखक का नाम पता लगा कर जो है लिखना है, ठिकें, तो ये गतिविधी और ये ק्रिया कलाप और तीन प्रेशन जो आपको दे गए हैं, उनको हम करेंगे, पहला प्रेशन है, सफेद पोश सजन पुरुष मेत तोलिये पर कौन सी वस्तू रखी हुई थी, तो सफेद पोश सजन पुरुष steeds ने तोलिये पर ख खीरा रखा हुआ था कौन सी वस्तूती खीरा रखा हुआ था ठीक है प्रेशन दो लेखर के अनुसार यहां खीरा किस वर्ग का प्रतीक है तो लेखर के अनुसार यहां खीरा मामुली वर्ग के लोगों का प्रतीक है ठीक है निम्न वर्ग के लोगों का भी कह सकते हैं या माम के अंधे, जिससे को मूर्ख या भुद्धिहीन कहना है, तो उसके लिए हम अकल का अंधा प्रियो कर सकते हैं, अकल पर पत्थर पढ़ना जैसे अगर किसी को बाण के रूप में प्रियोग के जाने वाले मुहावरे रहेंगे नेक्स देखे प्रेशन जो है आपके अगली गतिविदी है गतिविदी में क्या दिया गया है कार्य पत्रक से कठीन शब्द चांट कर लिखे और उसका अर्थ पता लगाईए तो आपको जो कठीन शब्द है वो चांट कर लिखने है और अर्थ जो है वो पता करना है तो देखे क्या है पहला है वास्तविक्ता वास्तविक्ता का अर्थ क्या होता है असलियत दूसरा परजीवी परजीवी यानि दूसरों पर निर्भर रहने वाला तीसरा है मुफसिल यानि शहर के आसपास निर्जन निर्जन यानि खाली इसके अलावा अगर आप और भी शब्द जो है आपको कोई मुश्किल लगता है तो वो आप इसका अर्थ के साथ लिख सकते हो नेक्स देखे आपने सिक्षक या सिक्षका की सायता से कुछ और वेंग्यात्मक रचनाओं और उनके लेखक का पता लगा कर लिखे तो ये भी क्रियकलाप आपको दिया गया है इसमें लिख देंगे ठिटूरता लोकतंत्र इसकी जो है रचना किसने की है हारी शंकर परसाई ह ये एक बहुत ही आप कहा सकते हो कि जो है शिर्ष कोटी का नाम है वेंग्यात्मक रचनाओं के लिए हारी शंकर परसाई इनकी बहुत सारी रचनाओं जो है वो वेंग्य पर ही आधारित हैं अंगद का पाउं श्री लाल शुकल खूटी पर टंगी आत्मा रामेश्वर कामबोज हीमान्शू और अंदो का हाथी शरद जोशी ये जो है कुछ वेंग्यात्मक रचनाओं हैं और उनके लेखक इसके अलावा और भी आप इसमें एड़ कर सकते हो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो थैंक्स पर वाचिंग मिलते हैं नेक्स्ट वीटियो में नेक्स्ट वाक्षीट के साथ टेक केर स्टूडेंट्स बाई बाई